असलाम लेकूम फ्रेंड्स कैसे हैं सब उमीद है सब बिल्कुल ठीक होंगे जी तो आज मैं बनाने जा रही हूं क्रिस्पी फ्राइज जो बहुत ही मज़ेदार बनते हैं और इन्हें बनाना भी बहुत असान है यहां पर मैंने तीन बड़े साइस के आलू लिये हैं और इनको फ्राइज की शेप में कट कर लिया है यह आप देख सकते हैं यह देखिए जी तबावल में आलू के चिपसों को डाल देते हैं हाफ टी स्पून में इसमें चिली फ्लेक्स डाल रही हूं इससे इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा हाफ टी स्पून ही हम इसके अंदर नमक एड़ करेंगे नमक आप अपनी मर्जी से ज्यादा और कम भी कर सकते हैं हाफ टी स्पून मैं इसमें लसन पाउडर डाल रही हूं जी तो अब हम इसके अंदर अंडे अड़ कर लेंगे जी तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं जी तो अच्छे से मिक्स हो गया है अब मैं इसके अंदर मैदा एड़ कर रही हूं मैदा अगर आप ज्यादा डालेंगे तो आप किसी प्रिस्टी ज्यादा बनेंगे मैं तक रीबन वन कप के बराबर इसके अंदर मैदा एड़ कर रही हूं मैदे को मैने अच्छे से चान लिया है जी तो ये देखिए मैदा और अंडा अच्छे से मिक्स हो गया है कड़ाई में मैंने तेल गरम कर लिया है जी तो ये देखिए आलू के चिपस हम इसके अंदर डालते जाते हैं अलैदा अलैदा मैं इसलिए डाल रही हूं ताके ये आपस में चिप केना इनको दो मिनिट तक चम्मत से बिल्कुल भी नहीं चलाएंगे वरना इनकी कोटिंग खराब हो जाएंगी जी तो ये देखिए चिपस यहांपे पक रहे हैं थोड़ा सा इसको चम्मत की मदश से ही ला लेते हैं अंडर डालने की वज़ा से ना ये चिप केंगे ये देखियाँ फ्राइज को अच्छे से गोल्डन करेंगे जी तो ये देखिए ये अच्छे से फ्राइज हो गए है कितना जबरदर्स इस पे गोल्डन कलर आ गया है अब हम इसे डिश आउट करते हैं जी तो ये देखिए हमारे मज़ेदार क्रिस्पी फ्राइज तैयार है बहुत ही मज़ेदार ये बने हैं और कितनी असानी से और जल्दी से ये बन गए हैं या आप देख सकते हैं कैचप के साथ इसको खाएं आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आईगी ये रेसिपी आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज